डियर स्टूडेंट, ये है पूरा का पूरा model paper, question paper human value and environmental studies का, यानी कि जो भी हमारे B A B S C B com के थर्ड सेमेस्टर के छात्र हैं जिनको अनिवार्य प्रश्न पत्र यानी को curricular subject की परीक्षा देनी है ह्यूमन वैल्यू का, ये पूरा का पूरा मॉडल पेपर है जो रिसेंटली अभी तत्काल में पेपर हुआ है। आपको मैं भरोसा दिला रहा हूँ, इस मॉडल पेपर में जो जो दो क्वेश्चन दिए गए हैं उनको आप तैयार कर लेंगे तो मैं गारंटी देता हूं कि आप परीक्षा में अच्छे नंबर लेकर आएंगे। और जो हम आप लोगों के एक शॉर्टकट ट्रिक बताएंगे उसको अपना लेंगे तो आप पक्का परीक्षा में पास हो जाएंगे, कोई भी आपको फेल नहीं कर सकता। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे ताकि आपके एग्जाम में आपको भी हेल्प मिल सके। देख लीजिए पूरा पेपर इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का है, अभी रिसेंटली कल ही हुआ है, ठीक है ये पेपर। चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। सबसे पहले आज की इस वीडियो का क्वेश्चन भैया ध्यान से सुनेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन है। सबसे पहले हम पहले हिंदी पे फोकस, इंग्लिश हिंदी दोनों में क्वेश्चन दिए गए, लेकिन हम हिंदी पे फोकस करेंगे, ध्यान से आप लोग सुनेंगे उत्तर, ठीक है। पहला प्रश्न है कि मूल्य परक शिक्षा का क्या उद्देश्य है, ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए। अगर आपकी परीक्षा लगी हुई है अभी तो इस वीडियो को ध्यान से सुनते रहिएगा, आपको मैं गारंटी ले रहा हूँ परीक्षा में पास तो करा ही दूंगा, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न है कि मूल्य परक शिक्षा का उद्देश्य क्या है, तो ध्यान से सुनेंगे, बहुत सारे इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, तो वीडियो को हम फास्ट करेंगे क्योंकि समय है नहीं ज़्यादा। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि भैया मूल्य परक शिक्षा का जो उद्देश्य होता है वो होता है ए और सी दोनों, यानी कि सार्वभौमिक मूल्य, अ, मूल्यों का बढ़ावा देना भी होता है और साथ साथ में व्यक्तियों के मूल्य विकसित करना भी होता है। इसलिए सही उत्तर होगा डी नंबर, ए और सी दोनों सही होंगे, ए और सी, इसलिए लास्ट वाला, क्योंकि ये कह रहा है कि भैया ये और ये, ये दोनों सही हैं तो ये वाला टिक करिए, ठीक है, तो सही उत्तर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न भैया पॉपुलर है कि किसने कहा था कि मस्तिष्क को उच्च विचारों उच्च आदर्शों से भरो, उन्हें दिन और रात अपने समक्ष रखो और उससे महान कार्य संपन्न होगा, ठीक है। ये जो सेंटेंस है, ये जो पंक्ति है, ठीक है, ये फिर कह सकते हैं कि डायलॉग है, ये किसके द्वारा कहा गया था, तो ये है बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही हमारे देश के हितकारी, ठीक है, स्वामी विवेकानंद द्वारा ये कहा गया था। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि यह किसका कथन है कि उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए, ठीक है, मतलब कि उठो जागो और कभी मत रुको, मतलब कार्यरत रहो, ठीक है, और जब तक आपके लक्ष्य की प्राप्त नहीं हो जा रही। तो ये जो पंक्ति है ये कही गई थी, याद रखेंगे, स्वामी विवेकानंद के द्वारा। बहुत ही पॉपुलर, बहुत देखिए जिस जिस छात्र ने पेपर भेजा उन्होंने शायद महात्मा गांधी लगाया था, लेकिन महात्मा गांधी बिल्कुल रॉन्ग क्वेश्चन है। ये जो सेंटेंस है, जो पंक्ति है, ये जो डायलॉग है, ये फिर कहा गया है स्वामी विवेकानंद के द्वारा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किसने शिक्षा को मनुष्य में पहले से ही पूर्णता की अभिव्यक्ति के रूप में परिभाषित किया है। मतलब कि ये क्वेश्चन कह रहा है कि कौन से ऐसे महान हमारे देश के स्वतंत्रता संग्रामी हैं जिन्होंने शिक्षा को मनुष्य से पहले से ही पूर्णता की अभिव्यक्ति के रूप में परिभाषित किया, उनका क्या नाम है, ध्यान से बताएँगे। ये किसके द्वारा कहा गया है? तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, अगर आपको मालूम है तो बेशक कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दिया करें, ठीक है, ताकि आपका एक्सपीरियंस और नॉलेज दोनों बढ़े, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये भी पंक्ति स्वामी विवेकानंद के द्वारा कही गई, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि यह कथन किसका है, ठीक है, कि नैतिक मूल्यों से रहित शिक्षा को वास्तविक रूप में शिक्षा नहीं माना जा सकता, ये किसने कहा है? तो पाँच नंबर का सही उत्तर हो जाएगा, ये भी विवेकानंद के द्वारा ही कहा गया है, इस बात को ध्यान रखेंगे। सारे क्वेश्चन की पुष्टि हुई उसके बाद ही हम आपको बता रहे हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। सही उत्तर विवेकानंद हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि किसने कहा कि शिक्षा प्रत्येक व्यक्ति का जन्म सिद्ध अधिकार है और यह अधिकार देने से किसी को मना नहीं किया जा सकता। बहुत ही पॉपुलर मतलब कि ये लाइन है और आपने कई बार सुना भी होगा ध्यान से। और ये भी प्रश्न का सही उत्तर विवेकानंद हो जाएगा। बहुत सारे छात्र सोच रहे होंगे कि सब जितने भी हैं कि सबका उत्तर विवेकानंद ही होगा। जी बिल्कुल, इस सारे क्वेश्चन रिसर्च किए गए हैं, उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ, और ये सब आपको कॉमन सेंस लगाइए तो आपको खुद ही पता होगा। और बहुत सारे छात्र जो तुक्का वाले हैं वो पक्का गलत करेंगे, क्योंकि वो कहेंगे कि भाई सब में विवेकानंद थोड़ी हो सकते हैं, ठीक है, किसी में सरदार वल्लभ भी हो सकते हैं, किसी में गांधी जी भी हो सकते हैं, लेकिन ये जो पंक्ति कही गई है विवेकानंद के द्वारा ही कही गई, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, चलिए देखते हैं कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिंदी में इंग्लिश में दोनों में ही दिया गया, तो आपको हम पीडीएफ दे देंगे, तो आप लोग इंग्लिश में पढ़, पढ़ लीजिएगा, ठीक है, अगर आप इंग्लिश में समझ पा रहे हैं तो। अगला प्रश्न है कि साझा मानव सॉरी साझा मानव मूल्यों और सामाजिक संबंधों से क्या उत्पन्न होती है? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। इससे भक्ति भी उत्पन्न होती है, विश्वसनीयता भी, ईमानदारी भी, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, इनमें से सभी या फिर उपर्युक्त में से सभी, ठीक है, डी नंबर सही होगा। ओके, अगला है कि कौन सा मूल्य है जो हर समाज कार्यकर्ता को आत्मसात करने की जरूरत है? तो ध्यान रखेंगे, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, तो इसका उत्तर भी हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये सारे के सारे ऑप्शन सही हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, उपयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया सामाजिक विकास किसके फलस्वरूप संभव है? तो यानी कि समाज का जो विकास है वो किस तरह संभव है? तो आपकी जानकारी की बता दें, समाज कार्य पेशे की प्रति ईमानदारी, दूसरा है कि मूल्य व नैतिकता वो के साथ कंपनी के प्रति वफादारी, समाज कार्यकर्ताओं के प्रति आज्ञाओं की परिणति, ठीक है, परिणति के फलस्वरूप, यानी कि ये सभी चीज़ें होंगी तभी एक समाज का आसानी से और फलस्वरूप मतलब कि विकास संभव हो पाएगा। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, ये सभी चीज़ें होनी चाहिए, इसलिए उपयुक्त में से सभी। ओके, अगला प्रश्न है कि भैया आदर्श वफादारी किस पर आधारित होती है? तो जो आदर्श वफादारी होती है, ध्यान रखेंगे, आदर्श जो वफादारी होती है वो कर्तव्य की भावना पर और नैतिक प्रतिबद्धता पर आधारित होती है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर उपयुक्त में से दोनों, ठीक है, ये भी सही है, ये भी सही है, तो सी हो जाएगा क्योंकि ये कह रहा है कि भैया दोनों हैं, तो हाँ भैया दोनों हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस प्रकार का न्याय मौजूद है यदि कर्मचारी काम पर अपने संचार में मुक्त, ईमानदार और सत्य है तो, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका सही उत्तर अगर आपको मालूम है तो जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा इसका नैतिक, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि नैतिकता का संबंध किससे है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, जो नैतिकता का संबंध है इन ऑप्शनों में से ना तो व्यापक समुदाय से, ना व्यापार से है, ठीक है, ना कुछ नहीं से है। इसका जो नैतिकता का जो संबंध है वो सही और गलत से होता है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। सही उत्तर कौन होगा? सी नंबर, सही और गलत से है, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया सी एस आर का, आ, ठीक है, प्राबद्ध, ठीक है, प्राबद्ध स्वाहित मॉडल क्या है? यानी कि सी एस आर का प्रबुद्ध स्वाहित मॉडल कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो बहुत सारे यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। सी आर एस का जो स्वहित मॉडल है वो नैतिकता से कार्य करना संगठन का हित है, नैतिकता से कार्य करना संगठन का हित है, यही सी आर एस का स्वहित मॉडल है, याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है भैया कि इनमें से कौन सा शहरीकरण का पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव नहीं है? इनमें से कौन सा ऐसा एक मतलब कि शहरीकरण का पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव कौन सा नहीं इन ऑप्शनों में से? तो भैया वनों की कटाई, प्रदूषण, जल का चक्रीयकरण, ये तो सब है ही भैया, शहर में सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन क्वेश्चन कह रहा कि नकारात्मक प्रभाव नहीं है, ठीक है। अगर कहता कि नकारात्मक प्रभाव है तो ये सारे के सारे ऑप्शन सही होते, लेकिन कह रहा कि नकारात्मक का प्रभाव नहीं है, इसलिए सही उत्तर होगा डी नंबर, जैव विविधता का ह्रास, ठीक है, ये होगा सही क्योंकि ये नकारात्मक प्रभाव नहीं है शहरीकरण के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया कि इनमें से कौन सा सूखे का मानव जनित कारण है? तो इनमें से जो सूखे मानव जनित का जो कारण है वो है वनों की कटाई, जल की अत्यधिक मांग, अत्यधिक पैदावार, ठीक है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा डी नंबर, उपरोक्त में से सभी, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि पर्यावरण पर मानव के क्रियाकलापों के पर्यावरण पर मानव के क्रियाकलापों के प्रभाव के महत्वपूर्ण कारक कौन से हैं? अगर आपको मालूम है तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय दे सकते हैं। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा मेरे अकॉर्डिंग जनसंख्या प्रति व्यक्ति भूमि उपलब्धता, ठीक है, ये हो जाएगा महत्वपूर्ण कारक, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जो वर्षा वनों के बड़े क्षेत्रों में पेड़ों को काटने का दीर्घकालिक प्रभाव कौन सा है? मतलब कि वर्षा जहाँ पर होती है, ठीक है, वनों के बड़े क्षेत्रों में, ठीक है, जहाँ पर वर्षा होती है, बड़ा मान लीजिए बहुत बड़ा क्षेत्र है, ठीक है, वन जहाँ पर बहुत सारे मतलब जंगल है, ठीक है, तो उस जंगल में पेड़ों को कटने जब कट जाते हैं तो वहाँ से क्या प्रभाव पड़ता है? मतलब कह क्वेश्चन का कहने का मतलब ये एक बहुत बड़ा जंगल है और जंगल की अगर अंधाधुंध कटाई कर दिया जाए तो उससे वर्षा अधिक होगी कटाने पर, कट जाने पर, ठीक है, वन कट जाने पर, या फिर कम होगी या फिर ज़्यादा होगी या फिर अधिक हवा चलेगी या फिर क्या होगा, ये आपको बताना है। तो कोई वन का यानी कि जंगल का क्षेत्र है, अगर वहाँ पर अत्यधिक वर्ष मतलब कि अत्यधिक पेड़ की कटाई हो जाती है तो वहाँ पर कुछ दिन के बाद आपको वर्षा जो है ना वो बहुत ही कम हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा, ध्यान से सुन लीजिए, सही उत्तर हो जाएगा इसका बी नंबर, ठीक है। अगर ये समस्या हो गई, मान लीजिए कोई जंगल है आपके एरिया में, फिर कहीं पर भी है, ठीक है, काट दी गई, तो कुछ दिन के बाद यानी कह रहा कि दीर्घकालिक, दीर्घकाल में क्या प्रभाव पड़ेगा, तो ठीक है, तो उसमें क्या होगा कि उस क्षेत्र में वर्षा कम हो जाएगी, यानी कि बारिश कम होगी, ठीक है, इन क्षेत्रों में कम वर्षा होगी, यही सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा नैतिकता का लक्षण नहीं है इन ऑप्शनों में से? तो इन ऑप्शनों में से जो नैतिकता का जो लक्षण नहीं है वो है दर्शन शास्त्र की शाखा मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट में जरूर बताएँ। अगला प्रश्न है कि विचारों का समूह जो किसी के लक्ष्य, अपेक्षाएँ तथा कार्यों का समावेश करता है वो क्या कहलाता है, ठीक है, तो वो कहलाता है विचारधारा, ठीक है, ये सही उत्तर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसका कथन है कि हमारे लिए देशभक्ति मानवता के प्रेम के समान है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है, अगर आपको इसका सही उत्तर मालूम तो कमेंट में जरूर बताएँ। चलिए उसका उत्तर आप सभी तो मालूम ही होगा, कमेंट में बताइए इसका क्या सही उत्तर होगा, देखते हैं कितने छात्रों को मालूम है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया प्रोजेक्ट हाथी कब शुरू किया गया, यानी कि एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया था जिसका नाम एलिफेंट यानी कि हाथी था, ठीक है, तो वो किस सन में शुरू किया गया था ये आपको बताना है इन ऑप्शनों में से। तो वो शुरू किया गया था, याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, अगर आपको मालूम है तो जरूर कमेंट में बताएँ, ठीक है। ध्यान रखेंगे प्रोजेक्ट हाथी जो है यानी कि एलिफेंट जो प्रोजेक्ट है ये शुरू किया गया था गवर्नमेंट के द्वारा उन्नीस सौ बानबे में। बी नंबर सही उत्तर होगा, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न भैया है कि निम्नलिखित में से किस रूप में नुकसान ठीक है, उत्पादों को जीवमंडल से मुक्त करते हैं, ठीक है, तो भैया गैसीय, ठीक है, उत्पादों से और तरल ठोस इन सभी से, ठीक है, मुक्त करते हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, इनमें से सभी या फिर उपरोक्त में से सभी, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि ताजमहल, ठीक है, इससे प्रभावित हो रहा, मतलब ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो ताजमहल है वो किस चीज़ से प्रभावित हो रहा है, ठीक है, तो जो ताजमहल है, ठीक है, न तो ध्वनि प्रदूषण से प्रभावित हो रहा है, न तो वायु प्रदूषण से प्रभावित हो रहा है, न तो जल प्रदूषण से, ठीक है, प्रभावित हो रहा है, जहाँ तक मुझे जानकारी है, ठीक है। तो इसलिए सही उत्तर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। लेकिन कभी-कभी वायु प्रदूषण से हो सकता है, क्योंकि वायु की वजह से उस पर डस्ट और गंदगी जमती रहती है, लेकिन ये मुख्य कारण नहीं। मुझे जब मैंने जब सर्च किया तो मुझे पता चला कि इनमें से कोई भी कारण नहीं। इनमें से जो कारण है जिससे ताजमहल को मतलब कि ताजमहल पर प्रभाव पड़ रहा है, ताजमहल पर इम्पैक्ट पड़ रहा है, ठीक है, तो वो मुख्य कारण है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। सल्फर डाइऑक्साइड के कारण ताजमहल को बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है और गाड़ियों से निकला हुआ धुआं, जो इधर उधर से फालतू का फैक्ट्रियों से धुआं, उससे भी इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। तो मेरे अनुसार तो भाई इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि भाई सल्फर डाइऑक्साइड इसका प्रमुख कारण है। लेकिन भाई वायु प्रदूषण भी हो सकता है, क्योंकि वायु के माध्यम से, देखिए वायु, देखिए वायु का मतलब ये हो गया कि भाई हम तो ये समझते हैं कि जो प्राकृतिक हवा आती है तो उससे तो भैया कोई नुकसान है नहीं, नॉर्मल धुएँ से नुकसान है ना, तो इसलिए इसमें से कोई नहीं हमारा, हम प्रेफर करेंगे, बाकी आप अपने अनुसार देख सकते हैं। अगला प्रश्न है कि भैया भारत की सबसे प्रदूषित नदी, यानी कि भारत की सबसे जो दूषित नदी है कौन माना जाता है, कौन सी नदी को? यहाँ पर बहुत सारी नदी है, सभी इस प्रश्न के बारे में आप सभी को मालूम भी होगा। सही उत्तर इसका हो जाएगा यमुना नदी सबसे दूषित नदी मानी जाती है भारत में, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि वायु प्रदूषण करता है, जो वायु प्रदूषण है वो क्या करता है? तो भैया वायु प्रदूषण से, ठीक है, श्वसन संबंधी समस्याएँ होती हैं, क्या सांस संबंधी समस्याएँ होती हैं, ठीक है। वायु प्रदूषण जब होता है तो आपको भैया सांस संबंधी, क्योंकि भाई हवा आप लेते हैं तो उससे, जैसे कि मान लीजिए आप बहुत ही लोग जो शहरी एरिया में रहते हैं तो वहाँ से जो गंदा धुआँ या फिर गंदा जो फैक्ट्रियों से, वाहनों से या फिर अन्य जो चीज़ों से निकलता है धुआँ, वो आपके कहीं ना कहीं शरीर और आपकी बॉडी के लिए हानिकारक है। तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा, श्वसन संबंधी समस्याएँ होती हैं वायु प्रदूषण से, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया कि प्रदूषण का क्या कारण है, प्रदूषण का क्या कारण है इन ऑप्शनों में से? तो भैया प्रदूषण किस लिए होता है? पेड़ से तो प्रदूषण होता नहीं, ना तो नदी से होता है, ठीक है। इसका सही उत्तर हो जाएगा मानव गतिविधियों से होता है, ठीक है। मानव गतिविधियों का मतलब ये हो गया जो मानव हर चीज़ में, ठीक है, प्रदूषण फैला रहा है, ठीक है। प्रदूषण का मतलब कि मानो क्या है ना कि भाई बड़ी बड़ी फैक्ट्री बनाता है, ठीक है, तो उसमें से भाई गंदगी निकलती है, ठीक है। और बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं जिसमें मान लीजिए कोई, मान लीजिए कि पेट्रोल बनता, पेट्रोल के मान लीजिए उसका होता है तो उसमें बहुत सारी जो चीज़ें होती हैं, जो ख़राब पदार्थ होते हैं वो निकलते हैं, तो उससे भी प्रदूषण फैलता है। आपकी गा जो गाड़ी मोटर होते हैं उससे भी प्रदूषण फैलता है, ठीक है, ओके। और जो नाली होती हैं जो कि सफाई नहीं होती, जो आपके गंदे नाले बहते हैं, इससे भी बहुत ज़्यादा प्रदूषण होता है, ठीक है। तो यानी कि प्रदूषण जैसे कि लोग पटाखे जलाते हैं उससे भी वो प्रदूषण होता है, यानी कि बहुत सारे टाइप हैं। ये सब किसके द्वारा किए जाते हैं? मानवकृत ही होते हैं कहीं ना कहीं, तो मानव गतिविधियों के द्वारा बहुत ज़्यादा प्रदूषण हो रहा है, ठीक है।
तो इसलिए सही उत्तर इसका मानव गतिविधियाँ हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत में सबसे पहले पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया? मतलब कि ये क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में सबसे पहले पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था किस पर? जल अधिनियम लागू किया गया था या फिर वायु अधिनियम या फिर पर्यावरण अधिनियम या फिर ध्वनि प्रदूषण अधिनियम? तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, इसको मैंने महासंग्राम वीडियो में भी बताया था, ध्यान आपने पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा। भारत में सबसे पहले पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, पर्यावरण अधिनियम लागू पर लागू किया गया था, इस बात को ध्यान रखेंगे, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में लागू किया गया था, मतलब किस वर्ष लागू किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, 25 अक्टूबर को, ध्यान से सुनेंगे, 25 अक्टूबर सन 1980 को लागू किया गया था, ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसी तरह और भी बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए जिनको आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं है, जैसे कि ये कंप्यूटर सुरक्षा के जनक कौन है, तो आप सभी जानते हैं कि चार्ल्स बेबेज जी हैं, ठीक है। इसी तरह आपको क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिले, कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं, बस आपको जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा उसको आपको थोड़ा गूगल कर लेना, बस आपको उत्तर मिल जाएगा, ठीक है। समय ज़्यादा है नहीं, इसलिए हम आपको वीडियो को यहीं पर एंड करेंगे और हम आपको दिखाना चाह रहे थे किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं परीक्षा में और लगभग लगभग क्वेश्चन का उत्तर बताया। अब समय है नहीं तो हम आप लोगों को वीडियो यहीं पर डिसकंटिन्यू करेंगे, लेकिन आपको हम एक टिप्स और ट्रिक्स बता दे रहे हैं जिसको आप अपना के परीक्षा में पास हो सकते हैं। जैसे कि ये ये प्रश्न आपकी परीक्षा में सेम टू सेम आ गया और आपको इसका उत्तर नहीं मालूम है, तो आपको कुछ नहीं करना है, लास्ट वाला सिलेक्ट कर देना, उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से सभी, कोई भी ऑप्शन होगा डी वाला आपको सिलेक्ट करना है या फिर जिसमें दिया होगा ए और बी दोनों वो वाला, ठीक है। या तो आपको लास्ट वाला सिलेक्ट करना है डी नंबर उपयुक्त में से सभी जिसमें दिया गया है जिस भी क्वेश्चन में, और जिस भी क्वेश्चन में लिखा गया है कि इनमें से कोई नहीं या फिर उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, या फिर सी नंबर में दिया जाता है कि ए भी सही है और बी सभी है, ये वाला आपको सिलेक्ट करना है। इस बात को ध्यान रखेंगे क्योंकि लगभग प्रश्न इसी प्रकार के आते हैं जिसमें यही लिखा होता है लास्ट में इनमें से सभी या फिर उपरोक्त में से सभी। अगर आप ये जो ट्रिक्स है इसको अपना के जाएंगे तो आपको परीक्षा में काफ़ी सफलता मिलेगी और ये मैंने काफ़ी छात्रों पे अप्लाई करवा के दिखाया जो एकदम तैयारी करके नहीं गए थे उनको सफलता मिली है और आपको भी मिलेगी, तो तैयारी करके जाइएगा। जय हिंद।